ऐसी मूवीज होती है जिसमें बस बड़े एक्टर्स या जिन्हें हम मास लेवल एक्टर्स कहते हैं वो नहीं है, या उसका मार्केटिंग अच्छे से नहीं हो रहा है इसलिए लोग देखने नहीं जाते। लेकिन भाई साहब, आज अपने इस काम की कसम खा के कहता हूं कि बहुत दिन बाद एक ऐसी मूवी देखी है जिसने दिल को छू लिया है। तो वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। अपने फ्यूचर और मंजिल को लेकर अगर सच्चे दिल से डेडिकेशन हो तो उस मंजिल को पाने के लिए क्या क्या नहीं किया जा सकता, उसका परफेक्ट एग्जाम्पल है 12th Fail Movie, जो बेस्ड है उसी नाम के एक बुक पर जो अनुराग पाठक ने लिखी है। और ये film biography cum struggling journey दिखाती है real life IPS officer Manoj Kumar Sharma की। इस फिल्म के स्टोरी लाइन में जिस तरह का Struggle दिखाया जाता है मनोज का, उसे देखकर आप कहोगे कि यार इससे बुरा और क्या ही हो सकता है लाइफ में, हम तो फिर भी बहुत अच्छी जिंदगी जी रहे हैं। ऊपर से पूरे स्टोरी लाइन में जितने भी एक्टर्स हैं, हर किसी की एक्टिंग एकदम ऐसा लगता है मानो मिट्टी से जुड़ी हुई हो, एकदम top notch. Specially lead actor Vikrant Massey, I do realise कि यार कितना ज्यादा पोटेंशियल है इस बंदे में। इस फिल्म में किया हुआ काम Vikrant Massey को जरूर कोई ना कोई अवार्ड जरूर दिलवा देगा, आप लिख के ले लो। फिल्म भले ही एक EDUCATIONAL एस्पेक्ट को लेकर चलती हो, लेकिन इस फिल्म को इस तरह से बनाया गया है कि हर एक इंसान के पर्सनल लाइफ को टच कर जाएगी। और जिस मूवी में ये पर्सनल कनेक्शन का जादू चल जाता है ना, उस मूवी को सुपर हिट होने से कोई रोक नहीं सकता। इवन अगर सिर्फ एंटरटेनमेंट एस्पेक्ट की बात करें तो भी ये मूवी आपको स्टार्टिंग से लेकर एंड तक सीट से बांधे रखती है। Each and every single scene ऐसा बनाया गया है जिसमें <laughs> कमी ढूंढने से भी नहीं मिलेगी और कॉमन से कॉमन पब्लिक भी इस फिल्म के हर एक सीन को आसानी से समझ जाएगी। एंड स्पेशली जिस तरह का इमोशनल एंड Motivational बॉन्ड ये फिल्म बनाती है, आप इस फिल्म के हर इमोशन के साथ खुद के इमोशन को भी चेंज करते रहोगे। आपको हंसी आएगी, आपको रोना आएगा, आपको गुस्सा आएगा, आपको तरस भी आएगा और लास्ट में आप मूवी खत्म हो जाने के बाद खुशी को ऐसे दिल में समाकर बाहर निकलोगे कि वाह क्या मूवी देखी है आज मैंने। भाई साहब देखो, मास मसाला वाली मूवीज तो बहुत आती जाती रहती है, लेकिन एक ऐसी मूवी जो सच में मास ऑडियंस को देखनी चाहिए, ऐसी मूवीज बहुत कम बनती है। मैंने इस मूवी को देखने से पहले real life IPS Manoj Kumar Sharma के बारे में ऑलरेडी पढ़ लिया था और ये कहानी वैसी की वैसी आपके सामने रखी गई है। अब चाहे उनके परिवार के बारे में हो या, या उनके गरीबी एंड Struggle के बारे में हो या उनकी लव लाइफ के बारे में हो, जैसा मैंने पढ़ा था सब वैसा का वैसा दिखाया गया है। हाँ, अब फिल्म है तो क्रिएटिव लिबर्टी भी है, लेकिन सब कुछ बड़े पर्दे पर बहुत खूबसूरत लगता है। एंड आई थिंक ये फर्स्ट मूवी है जिसे मैं पूरे दिल से 5 आउट ऑफ 5 स्टार्स देना चाहूंगा। जाइए और अपने पूरे परिवार के साथ इस मूवी को थिएटर में एंजॉय कीजिए एंड स्पेशली सभी स्टूडेंट्स ने ये मूवी जरूर देखनी चाहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।